हेलो बच्चे, करते हैं आज हम लेक्चर 14। इसमें TRIGONOMETRIC IDENTITIES exercise 8.4 CBSE की जो तुम लोग की बुक है, उसमें क्वेश्चन नंबर 5 फिफ्थ पार्ट हमने करना है। Prove that cos A minus sin A plus 1 upon cos A plus sin A minus 1 is equal to cosecant A plus cot A. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब इसको हम स्टार्ट करते हैं एलएचएस से। Cos A minus sin A plus 1 whole upon cos A plus sin A minus 1। अब ये क्वेश्चन को ध्यान रखना है, प्रूव हमने करना है कोसिकेंट ए। कोसिकेंट ए क्या होता है, इधर रफ में हम लिख लेते हैं। Cosecant A is 1 upon sine A और कॉट ए क्या है, this is cos A upon sine A, ये होता है। ठीक है, ये मैंने पहले भी तुम समझाया हुआ है, आइडेंटिटीज का जो एक रेफरेंस शीट तुम लोगों को बताई हुई है। इसमें कोसिकेंट थीटा तो 1 अपॉन साइन थीटा और कॉट थीटा अगर है तो उसको cos theta by sine theta, लेकिन क्योंकि हमारे पास ए की टर्म्स में है तो हमने ऐसे लिखा है। अब डिनोमिनेटर दोनों का क्या है, साइन ए। तो यहाँ का हमने पहला स्टेप ये करना है कि divide numerator and denominator by sine A. दोनों ऊपर नीचे हमने साइन ए से डिवाइड करना है। तो कैसे बन गया, cos A minus sin A plus 1, ठीक है, इसको ऐसे लिखा मैंने, upon cos A plus sin A minus 1। तो मैंने लिखा है divide numerator and denominator by sine A, तो इसको भी साइन ए से डिवाइड कर दिया और नीचे भी साइन ए से डिवाइड कर दिया। ठीक है, अब ये इज इक्वल टू, यहाँ पे लिख लेते हैं, तीन टर्म्स हैं, cos A minus sin A और फिर प्लस 1, नीचे क्या है साइन ए। ये साइन ए तीनों के लिए अलग अलग अब हम लिखेंगे। ठीक है, होल डिवाइडेड बाई, इसी तरीके से ये वाला भी cos A plus sin A और माइनस 1। ठीक है, इसके भी ये नीचे साइन ए है तो तीनों के नीचे साइन ए ऐसे लिख दिया। अब इज इक्वल टू, ये अभी मैंने समझाया जैसे cos A upon sine A, तो cos A upon sine A किसके इक्वल होता है? कॉट ए, ठीक है। अभी जैसे मैंने बताया था कि cos theta upon sine theta, ये कॉट थीटा है, तो ये हमारे पास बन गया पहला एक्सप्रेशन कॉट ए माइनस, ये साइन ए और साइन ए कट गया, तो क्या रह गया यहाँ पर वन। जब भी ऊपर नीचे कैंसिल होता है तो वन लिखना नहीं भूलना, ठीक है। और ये माइनस के साथ जब आएगा तो वन की बहुत वैल्यू है यहाँ पर। और वन अपॉन साइन ए, तो वन अपॉन साइन ए किसके इक्वल है, जैसे समझाया था वन अपॉन साइन थीटा अगर होता है तो कोसिकेंट थीटा, तो क्योंकि साइन ए है तो ये बन गया हमारा cosecant A whole divided by, ये भी इसी तरह से cos A upon sine A, ये हो गया कॉट ए, ये कट गया इधर तो ये आ गया यहाँ पर वन, तो प्लस वन और ये माइनस कोसिकेंट ए। बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है, इसके बगैर क्वेश्चन तुम लोग का नहीं हो पाएगा, ठीक है। अब इसके बाद हमने क्या करना है कि ये जो वन है, न्यूमरेटर में जो वन है, इसको अब हमने थोड़ा सा चेंज करना है। तो इसको अभी मैंने लिखा एक बार फिर से ये स्टेप, थोड़ा सा टर्म्स को रीअरेंज किया, तो पहले ये लिख दिया कोसिकेंट ए पहले लिख दिया और प्लस कॉट ए, ठीक है, और माइनस वन डिवाइडेड बाई, नीचे के टर्म्स को कुछ चेंज नहीं किया, इसको ऐसे लिख दिया cot A plus one minus cosecant A. अब ये जो वन है, सिर्फ न्यूमरेटर वाला वन, इसको हम यूज करेंगे, सब्सटीट्यूट कर देंगे इसको, ये वाला वन को कैसे सब्सटीट्यूट कर सकते हैं, कोसिकेंट और कॉट वाली टर्म्स में। देखो cosecant square A minus cot square A, ये जो आइडेंटिटी है one plus cot square A is equal to cosecant square A, इससे हम लिख सकते हैं one is equal to cosecant square A minus cot square A. तो वन की जगह पर ये जो मैंने वन अभी यहाँ पे मार्क किया है, इस वन को हम चेंज करेंगे। तो अभी मैं बाकी की टर्म्स ऐसे लिख रही हूँ, cosecant A plus cot A minus, ये जो वन है इस वन को ब्रैकेट में मैंने लिखना है cosecant square A minus cot square A और ये ब्रैकेट क्लोज। बाकी के टर्म्स में कोई चेंज नहीं किया, उसको ऐसे के ऐसे ही हमने रिपीट करना है, cot A plus one minus cosecant A, ठीक है, इज इक्वल टू, अब ये जो ब्लैक से लिखा है, इसको अभी ऐसे लिखे रहने दे रहे हैं। Cosecant A plus cot A ठीक है, इसको ब्रैकेट डाल दिया मैंने। माइनस ये जो रेड से लिखा था, इसको ऐसे लिख दिया कोसिकेंट स्क्वायर है ना तो होल स्क्वायर बना दिया। माइनस कॉट स्क्वायर ए को भी ऐसे लिख दिया कॉट ए का होल स्क्वायर और ब्रैकेट क्लोज बाकी कोई टर्म्स में चेंज नहीं किया तो cot A plus one minus cosecant A नीचे डिनोमिनेटर वैसे रिपीट कर दिया। अब इसको लिख दिया cosecant A plus cot A ऐसे ही ब्रैकेट ये जो पार्ट है, ये वाला देखो, ये इस फॉर्म का है A square minus B square इसको हम लिख सकते हैं A plus B into A minus B तो इसके बेसिस पर अब हमने यहाँ पर क्या लिखना है? ए प्लस बी तो ये cosecant cosecant A whole square minus cot A whole square तो क्या बन गया ये? Cosecant A plus cot A ये ब्रैकेट एक, और दूसरा ब्रैकेट ए माइनस बी तो cosecant A minus cot A ठीक है A square minus B square तो A plus B into A minus B और अपॉन में कोई चेंज नहीं करना है, बस ये ध्यान रखना है कि हमने सिर्फ़ न्यूमरेटर वाले वन को चेंज करना है डिनोमिनेटर वाले को नहीं करना। दिस इज इक्वल टू अब यहाँ पर तुम देख रहे हो cosecant A plus cot A यहाँ पर भी cosecant A plus cot A तो इसको हम कॉमन ले सकते हैं, क्योंकि माइनस बीच में तो हम कॉमन लेंगे। गलती से इसको कैंसिल नहीं कर देना, यहाँ से कैंसिल नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर क्या है, किसी के साथ ब्रैकेट के बाहर कुछ नहीं है, इसका मतलब वन तो है ही यहाँ पे। अब हम ये वाला पार्ट ये वाला पार्ट दोनों पार्ट कॉमन ले रहे हैं। तो कॉमन लिया तो ऐसे लिखा हमने cosecant A plus cot A ये मैंने कॉमन ले लिया। अब एक ब्रैकेट लगा दिया बड़ा वाला। अब यहाँ पे ये तो कॉमन चला गया तो बचा क्या? वन वन रह गया। उसके बाद ये माइनस ये ब्रैकेट तो कॉमन रह गया। कॉमन चला गया तो बच गया ये वाला ब्रैकेट तो इस ब्रैकेट को लिख दिया cosecant A minus cot A bracket डालना नहीं भूलना है, क्योंकि बाहर माइनस साइन है। और ये क्लोज और divided by cot A plus one minus cosecant A ठीक है? अब ये है cosecant A plus cot A इसको तो ऐसे लिखा। अब ये ब्रैकेट के अंदर एक और ब्रैकेट है तो इसका हम ब्रैकेट ओपन करेंगे तो वन तो ऐसे रखा, ये रखा माइनस कोसिकेंट ए और ये माइनस इंटू माइनस, ये माइनस इंटू माइनस इधर आया तो क्या बन गया? Plus cot A whole divided by no change in the denominator.
डिनोमिनेटर में कोई चेंज नहीं किया, ऐसे कैसे लिख दिया। अब अब तुम लोग देख सकते हो कि ये जो ब्रैकेट है, वन का क्या साइन है इधर? कोई साइन नहीं है ना तो इसका मतलब प्लस है। तो वन का साइन प्लस यानी प्लस वन है। माइनस कोसिकेंट ए, इधर भी minus cosecant A, plus cot A तो ये भी प्लस कॉट ए, कोई साइन नहीं, इसका मतलब प्लस कॉट ए। तो ये पूरा ब्रैकेट और ये डिनोमिनेटर में जो सारी टर्म्स हैं वो सेम है बिल्कुल, साइन भी सेम, जो प्लस माइनस है सबके सेम साइन है। तो ये ब्रैकेट हमने पूरा का पूरा कैंसिल करना है, ऐसे एक एक टर्म नहीं कैंसिल कर देनी, पूरा ब्रैकेट ऊपर नीचे कैंसिल हो गया। तो क्या बच गया हमारे पास? अब भी रह गया cosecant A plus cot A, ठीक है। और देखो हमने शुरू में यही प्रूव करना था, cosecant A plus cot A, तो यही हमारा प्रूव हो गया यहाँ पर कि लास्ट जो हमारा रिजल्ट है वो equal to R H S. तो बच्चे अगर अच्छे से समझ में आ गया है तो वीडियो को जरूर लाइक करना, और एक सजेशन भी है कि तुम लोग ये जो सारे ट्रिग्नोमेट्री के लेक्चर्स हैं इनको चैनल में एक प्लेलिस्ट के फॉर्म में दिया हुआ है, उसको तुम लोग रेफर कर सकते हो। और ये सारे अगर वीडियोस एक साथ तुम देखोगे तो तुम्हें बहुत ही अच्छे से एक तो समझ आ जाएंगे और ट्रिग्नोमेट्री तुम्हारा बहुत ही थॉरो हो जाएगा। और जो कनाडा सिलेबस के हिसाब से भी जो वीडियो डाले हुए हैं उनको भी जरूर रेफर करो, उससे भी तुम्हारी नॉलेज इंक्रीज होगी। तो ये सब तुम लोग के बेनिफिट के लिए है। तो मिलते हैं बच्चे नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye.